बात करते हैं देश में बढ़ते हुए कोरोना के आंकड़ों की। दरअसल मरीजों की संख्या 24 घंटे में जो बढ़ी है वो आंकड़ा है तिरसठ हजार चार सौ नब्बे का। तो एक दिन में कोरोना से चार नौ सौ चौवालीस मरीजों की मौत हुई है और देश में कोरोना का जो आंकड़ा है वो तकरीबन तकरीबन 26 लाख है। तो कोरोना के छह लाख सतहत्तर हजार चार सौ चौवालीस एक्टिव केस हैं। वहीं मरीज जो इलाज के बाद ठीक हुए हैं उनका आंकड़ा है अठारह लाख बासठ हजार दो सौ अट्ठावन। और देश में कोरोना का रिकवरी रेट फिलहाल इकहत्तर दशमलव नौ एक फीसदी पर पहुंच चुका है। वहीं उनचास हजार नौ सौ अस्सी लोग जिनकी अब तक कोरोना से देश में मौत हो चुकी है। और अमित दुबे हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं, उनसे जानकारी लेते हैं। तो अमित, एक बार फिर से आंकड़ा सामने आता हुआ और लगातार अगर देखा जाए तो 24 घंटे में मामले सामने आ रहे हैं वो साठ हजार से ऊपर ही हैं, लेकिन इस बार रिकवरी रेट कुछ ना कुछ राहत और बेहतर की तरफ आगे बढ़ता।
जी बिल्कुल, देखिए सबसे बड़ी बात कि विश्व में लगातार हम उस पायदान पर प्रगति कर रहे हैं जहां पे हमें प्रगति नहीं करनी है। लगातार आंकड़े बढ़ रहे हैं, चाहे मृत्यु दर की बात करें, रिसेंटली भी नौ हजार नौ सौ, एक हजार ग्यारह सौ इस तरह से लगातार मौतें हो रही है, उन पे भी कंट्रोल नहीं हो रहा। दूसरी चीज, हालांकि टेस्टिंग जरूर बढ़ी है, सात लाख छियालीस हजार से ज्यादा टेस्टिंग हुई है। मौतों का आंकड़ा के अब तक की अगर बात करें तो वो भी हम पचास हजार के करीब पहुंच रहे हैं, उनचास हजार नौ सौ अस्सी मौतें अब तक हो चुकी हैं।
हम्म
तो विश्व में हम ऊपर जा रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी चीज यहाँ पे जो निकल के आती है कि अब तक भी क्या सुविधाएं चुस्त दुरुस्त नहीं हुई है। विपक्ष जिन चीजों को लेकर लगातार सवाल उठा रहा है, अब चूंकि रिकवरी रेट बढ़ रहा है, लेकिन रिकवरी रेट के साथ साथ सबसे बड़ी चीज जो मरने वालों का आंकड़ा है वो भी बढ़ रहा है।
जी
ये सबसे बड़ी चिंता का विषय है। हालांकि ओवरऑल अगर रिकवरी रेट की बात की जाए तो बहत्तर परसेंट के आसपास लगभग पहुंच गया है, जबकि दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली का भी रिकवरी रेट जो नाइन्टी परसेंट के आसपास है, लेकिन मौतों का आंकड़ा जो है वो लगातार, चाहे हम दिल्ली की बात करें या हम पूरे देश की बात करें, लगातार बढ़ रहा है, उस पर कंट्रोल नहीं हो रहा है और ये सबसे ज्यादा चिंता की बात है।
हम्म
जी
जी, लेकिन ये बताइए अमित, अब जिस तरह से हम देख रहे हैं कि मौतों का आंकड़ा बढ़ रहा है और लगातार जो 24 घंटे में नए मामलों के आने का सिलसिला है वो भी साठ हजार से पार ही है। अब हाल में देखें तो पैंसठ हजार से भी पार यहाँ पर गया था, लेकिन क्या ये वजह वही है? अभी अगर हम देखें पिछले 24 घंटे में जिस तरह से मामले एक बार फिर से बढ़ के और आगे बढ़े हैं, जो मौतों का आंकड़ा है वो भी यहाँ पर बढ़ा है। सैंपलिंग को लेकर, टेस्टिंग को लेकर अभी क्या जो एक दायरा तय किया गया है उसी दायरे में अभी की जा रही है?
देखिए, अगर हम खुद प्रधानमंत्री बात करें तो प्रधानमंत्री ने कल लाल किले की प्राचीर से कहा था कि सात लाख के आसपास टेस्टिंग हो रही है, जबकि टेस्टिंग इससे भी ज्यादा हो रही है।
हम्म। जी।
रिसेंटली अगर बात करें पिछले 24 घंटे तो सात लाख छियालीस हजार टेस्टिंग हुई है। इससे पहले ये आंकड़ा लगभग साढ़े आठ लाख तक था। तो यानी जो आठ लाख सात और आठ लाख के आसपास जो टेस्टिंग हो रही, ये भी बड़ी कामयाबी है, जिसे खुद प्रधानमंत्री कह चुके हैं कि टेस्टिंग ही एक विकल्प है। हालांकि अब तक कोई वैक्सीन नहीं आई है, भारत में भी तीन वैक्सीन का ट्रायल जो है वो लगातार चल रहा है। लेकिन सबसे बड़ी चीज की जिस एहतियात की बात की जा रही है, कई जगह पे वो एहतियात देखने को मिलती है और कई जगह नहीं भी मिलती है, जिसकी वजह से संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ रही है। अगर देश की बात करें तो राजधानी दिल्ली फिर भी कुछ ठीक दिखेगी, लेकिन तमाम अन्य राज्य, चाहे महाराष्ट्र की बात करें, आंध्रा की बात करें, यूपी की बात करें, तमाम अन्य राज्यों में जिस तरह से लगातार महामारी बढ़ रही है उससे आंकड़े बढ़ रहे हैं।
हम्म।
इन राज्यों में टेस्टिंग भी बढ़ाई जा रही है, क्योंकि अब जो असिम्प्टोमेटिक लोग हैं, खासतौर पर सिम्टमेटिक लोग हैं, उन लोगों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि वो कई लोगों को संक्रमित करते हैं, उसके बाद उन्हें खुद पता चलता है कि वो कोरोना से संक्रमित हैं।
जी।
जी।